मौशन अलमाइज एलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब चलिए आज हम पढ़ने वाले हैं क्लींजिंग एक्शन ओफ सोप 10th क्लास का चैप्टर 4 कार्वाइंज कमपाउंट्स उसका लास्ट टॉपिक हमारा क्या है क्लींजिंग एक्शन ओफ सोप इस टॉपिक के अंदर जनरली कल्फूजन क्या होती है कि पहली चीज चाहिए mira यह सतों में एक्शन कैसे कर रहे हैं क्याम सब जो रे जिए माहिसन क्या होती है यह सब कीश선 दिक्कतरे रहते है je आज हम इनी प्रॉब्लम्स को थोड़ा दूर करते हैं और समझते हैं कि आखिर जो सोप है वो कैसे हमारे गंदे कपड़ों को साफ कर देता हैं ओके तो फिस्ट अफॉल सूप सूप क्या होते हैं सोडियम और पोटेश्यम सोल्ट और फैटी एसिड्स फैटी एसिड्स जो होत ठीके Max with a few buffs होते हैं वो क्या होते हैं हमारे सुप होते हैं ओके सौडियम स्टीरथ यहां पर मैंने एक एक अग्जाम्पल भी लिखा हुआ है तो यह क्या है शॉण का एक सॉल्ट है तो यह क्या है हमारा सौडियम का एक ते्सिथे गो भुरू ऑ प्लॉप कौन सा होते हैं लिए अब लिए अब ऐसे करता है कपड़े को साफ करने के लिए देखे क्या होता है कि आपने कपड़ा लिया ठीक है वह कंदा है उसमें मान लीजिए ऑईल ड्रॉप ग्रीस वा राइन सबके जो है गंदगी लगी हुई है उसके अंदर आप ने उसको पानी में डाला पाणी में सोप डाल दिया आपने ठीक है फिर उसके बाद क्या होता है कि सोप के अंदर का जो ये पार्ट होता है इसमे। दो ये जो आपको दिख रहा है C17S35 वाला जो पार्ट है वो ये वाला पार्ट है ये जो जिगजग ऐसे आपको चैन दिख रही है ये इसका पार्ट है, इसके आगे जो C-O-O-N-A था, ये वाला पार्ट जो है, ये हमारा ये वाला पार्ट है, जो मैंने यहाँ पर N-A+, N-A+, ऐसे यहाँ पर आपको दिखा रखा है, ठीक है, तो ये ऐसे बहुत सारे जो होते हैं, सोब के पार्ट, किसकी तरब भागते हैं, स जहाँ पर डर्ट होती है, ओल होता है, तो इसके दो एंड है हमारे, एक ये वाला और एक ये कार्बन चेन वाला, हाइड्रो कार्बन चेन वाला जो पार्ट है, अब इसके अंदर ये जो पार्ट दिख रहा है, आपको, C-O-O-N-A+, वाला, इसको तो हम कहते हैं, हाइड्रो फीलिक, यह होता है, हाइड्रो फीलिक एंड और इस वाले पार्ट को हम कहते हैं, हाइड्रो फोबिक, हाइड्रो मीन्स वाटर, फोबिक मीन्स रिपैलिंग या हेटिंग आप कह सकते हो, जो पानी से दूर बागता हो, और हाइड्रो फीलिक, मतलब वाटर लविंग, जो प पानी के पास जाता हो प्यार करता है पानी से पानी में डिसोल हो सकता हो चीक है यह वाला पार्ट तो यह जो आपको यहां पर दिख रहा है यह वाले जो पार्ट है यह सारा का सारा क्या है हाइड्रो फीलिक पार्ट है और यह जो आपको जिग्जग चेन दिख रही है यहां यह सारे के सारे hydrophobic part होता है अब यहां होता क्या है यह बहुत सारे ऐसी इसोप के molecules जो होते हैं अप्रोच किस की दरफ भाग रहे हैं हमारी गंदगी की तरफ डर्ट की तरफ और ओल ड्रॉप के पास और यह वाला जो पार्ट होता है हमारा जिग्जग वाला पार्ट सारा किस को अटेच्च कर रहा है यह ओल ड्रॉप से अटेच्च करता है क्यों क्योंकि यह वाला जो पार्ट होता है यह होता है नोन पोलर और यह वाला पार्ट क्या होता है पोलर चार्ज दिख रहा है ना सी नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज एट मींस यह पोलर इन नेचर है प बोटर लविंग मोत ये पॉलर डिजॉल्विन फोलर हो जाता है और ये वाला जो पार्ट होता है जिंग जग चीन वाला पर नोन पोलर होता है और oil भी ऐसा होता है non polar इसलिए non polar non polar एक साथ attach होते हैं चीक है अब यहाँ पर क्या हुआ यह अप्रोच करते हैं और ऐसे कई सारे molecules वापस में अप्रोच करके oil drop क्या रहा हूं ऐसे एक spherical shape में क्या बना लेते हैं एक formation बना लेते हैं हम इसे क्या कहते है myself formation इसे myself formation कहते हैं और यह जो होती है यह dirt से चिपक जाती है ऐसे हमारी oil drop से उसके बाद जब आप उसे rub करते हैं कपड़े को जब आप रब करोगे या दुबारा उसको डुबो डुबो के ऐसे निकाल के बाहर खीचोगे तो क्या होगा यह myself जो होती है एक spherical shape में बन जाएगी औ जैसी आपने उसको rub करा missile जो है वो अलग हो गई तो missile अपने साथ किस चीज को ले गई oil drop जो हमारा dirt था गंदगी थी उसको अपने साथ ले जाएगी और वो जो हमारा dirt है वो किसमें चला गया सारा का सारा यह वाला पार्ट किसमें dissolve था water में तो सारा का सारा missile किसके साथ रह पार था हमारा और यह जो पोलर वाला पार्ट है hydrophilic है hydrophilic में जो water में dissolve हो जाता है फिर मैंने आपको बताया कि ऐसे ही water के कई सारे ओ सोप के जो molecule है कई सारे ऐसे भागते हैं इनमें जो non-polar वाला पार्ट होता है carbon chain वाला वो non-polar oil drop कैसे होती है non-polar उसके तरफ जाता ह है और बाहर जो polar वाला पार्ट है वो water में dissolve होता है polar में ठीक है तो ऐसे ही यह पूरी formation micelle की बन जाती है जैसे आप रब करते हो वो बाहर पानी के अंदर रह जाता है वो ठीक है यह वाला पार्ट water में dissolve कर देता है ना इसको तो आपकी missile किसमें रह गई पानी में और आपने कपड़ा बहर निकाला तो क्या होगे आपका कपड़ा साफ हो गया ओके फ्रेंड्स तो यह था हमारा cleaning action of soap क्या थे missile formation कैसे बना और यह कैसे work कर रहा था यह मैंने आपको यहाँ पे समझा दिया I hope कि आपके यहाँ पे जो doubt है इस topic को लेके हो clear हो गए होंगे next video में मिलेंगे new topics के साथ कुछ नई बात नई तरीके से समझेंगे उन topics को भी जो आपके लिए बहुत ही helpful रहेंगे